हेलो दोस्तों, आज का ये वीडियो Reliance Retail वेंचर्स की न्यूज़ के बारे में है। तो Reliance Retail अपने सारे पब्लिक शेयर्स को कैंसिल कर रहा है। तो एक सवाल आप सभी के मन में आया होगा कि ये Reliance Retail वेंचर्स आखिर कौन सी कंपनी है और क्या ये हमारे मार्केट के अंदर लिस्टेड है या नहीं। तो सब कुछ आपको इस वीडियो में पता चलेगा, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। और अगर आप मेरा ये वीडियो पहली बार देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आप मेरा ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हो तो फेसबुक पेज को भी ज़रूर फॉलो कीजिए। तो दोस्तों, Reliance Retail वेंचर्स ये reliance इंडस्ट्रीज़ यानी मुकेश अंबानी की कंपनी की एक सब्सिडरी कंपनी है और यहाँ पर reliance इंडस्ट्रीज़ इस कंपनी के अंदर 85% स्टेक ओन करते हैं। तो Reliance Retail वेंचर्स ये इनका रिटेल का कारोबार संभालती है under the leadership of Isha Ambani, जो इनकी डॉटर है। And in future Reliance Retail ये अपना IPO launch करने वाले हैं। तो दोस्तों, Reliance Retail वेंचर्स के शेयर्स अभी तक हमारे स्टॉक एक्सचेंजेस पर लिस्टेड नहीं है, फिर भी इनके कुछ शेयर्स ग्रे मार्केट के अंदर फ्लोट हो रहे हैं यानी ट्रेड हो रहे हैं। तो इनके शेयर्स की लेन देन अभी भी हो रही है, जबकि इनके शेयर्स लिस्टेड नहीं है। Reliance Retail वेंचर्स के टोटल 78 लाख शेयर्स यहाँ पर ग्रे मार्केट में ट्रेड हो रहे हैं और ये एक बहुत बड़ा नंबर है और इसका वैल्यूएशन ये 2000 करोड़ रुपयों से भी ज़्यादा है। जो कंपनी के शेयर्स हमारे स्टॉक एक्सचेंजेस यानी NSE and BSE पर लिस्टेड नहीं होते, वो कंपनी के शेयर्स ये ग्रे मार्केट के अंदर ट्रेड होते हैं। ये थोड़ा ब्लैक एंड वाइट बाजार होता है, इसीलिए इसे ग्रे मार्केट कहते हैं। जनरली ये शेयर्स किसी प्रमोटर के नहीं होते, ये ESOPs में एम्प्लॉयज़ को मिले होते हैं जो हायर लेवल्स पर काम कर रहे होते हैं और इन्हें एज एन इंसेंटिव और बोनस ये शेयर्स दिए जाते हैं। फिर उसके बाद एम्प्लॉयज़ पर होता है, वो चाहे तो उन शेयर्स को होल्ड कर सकते हैं या फिर सेल कर सकते हैं इनटू the grey market और अपने जो शेयर्स है या फिर बोनसेस है उसे कैश आउट कर सकते हैं। सो Reliance Retail वेंचर्स की केस में ये पाया गया है कि उनके कुछ बड़े एम्प्लॉयज़ ने अपने ESOPs यानी शेयर्स को सेल कर दिया है इनटू the grey market और इन शेयर्स की अभी ट्रेडिंग ग्रे मार्केट में शुरू हो चुकी है। ये ऑब्वियसली मुकेश अंबानी जी की कंपनी है, उनकी घर की कंपनी है और इसीलिए लोग आग बंद करके इस कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहते हैं और मुंह बोला दाम इसे देना चाहते हैं। इसी वजह से इन शेयर्स के अंदर काला बाजार ये बहुत ज़्यादा बढ़ गई है और बहुत ही ज़्यादा महंगे दामों पर ये शेयर्स बेचे जा रहे हैं, जबकि इन शेयर्स की फेयर वैल्यू ये इतनी ज़्यादा नहीं है। बहुत सारे जो रिसर्च फर्म्स है उन्होंने एक रिपोर्ट बनाई है जिसमें उन्होंने इस कंपनी की फेयर वैल्यू निकाली है जो 800 रुपीज़ के आसपास है और ये शेयर्स के भाव ये काफ़ी ज़्यादा ऊपर चार्ज किए जा रहे हैं। अभी मैं आपको आंकड़े बताऊँ तो आपको समझ में आएगा कि एक्चुअली ग्रे मार्केट के अंदर चल क्या रहा है। दिसंबर 2019 में Reliance Retail वेंचर्स का एक शेयर 900 रुपये का था, यानी 900 रुपीज़ पर इक्विटी शेयर के भाव से आप शेयर्स बाय कर सकते हो। और ये शेयर्स जनरली लॉट्स में ट्रेड किए जाते हैं, तो 1 लाख से महंगे ही इनके लॉट्स होते हैं। 2022 में इसका 52 वीक्स हाई ये 4300 रुपीज़ का था, यानी इतने महंगे दामों पर भी लोगों ने शेयर्स बाय किए हैं। और वहीं पर आज की तारीख में यानी 2023 में अभी Reliance Retail वेंचर्स का शेयर प्राइस ये 2800 रुपीज़ के आसपास ट्रेड हो रहा है। सो ग्रे मार्केट के अंदर ये काफ़ी ज़्यादा वॉलेटिलिटी इसमें हमें देखने मिली है और लोग मुंह बोला दाम देने के लिए इन शेयर्स के लिए तैयार है। सो ये शेयर्स की ग्रे मार्केट के अंदर ट्रेडिंग रोकने के लिए Reliance Retail वेंचर्स ने अपने सारे शेयर्स को वापस खरीदने का निर्णय लिया है। तो सारे पब्लिक शेयर होल्डर्स के शेयर्स कंपनी वापस खरीदेगी at the fix price of 1360 rupees per share. तो कंपनी ने यहाँ पर डिसीजन लिया है कि इन सारे शेयर्स को वापस खरीद कर ये इन शेयर्स को कैंसिल कर देगी या फिर ये इन्हें जला देगी, बट ये शेयर्स पब्लिक शेयर होल्डर्स के पास नहीं रहने चाहिए क्योंकि ये जो ग्रे मार्केट ट्रेडिंग हो रही है ये सही नहीं है और ये काफ़ी ज़्यादा स्टॉक प्राइस को इन्फ्लेट कर रही है। तो Reliance Retail वेंचर्स अपनी जो प्रमोटर होल्डिंग है ये फिर एक बार 100% करना चाहती है बिफोर the IPO, and जब भी IPO launch होगा तब ये अपनी शेयर होल्डिंग नीचे कर देंगे। सो Reliance Retail वेंचर्स ये अपने पब्लिक शेयर होल्डर्स से सारे शेयर्स वापस खरीदना चाहती है और अपनी प्रमोटर होल्डिंग ये फिर एक बार 100% करना चाहती है। तो अगर आपके पास इस कंपनी के शेयर्स है तो आप ये शेयर्स कंपनी को बेच सकते हो या फिर ये शेयर्स कैंसिल हो जाएंगे। कंपनी अपने शेयर्स वापस लेने के लिए 1362 रुपीज़ पर शेयर का फिक्स्ड प्राइस पे कर रही है जो शेयर होल्डर को अग्री करनी पड़ेगी। और इस प्राइस पर Reliance Retail वेंचर्स का वैल्यूएशन ये 12 लाख करोड़ के भी ऊपर चला जाता है, जिसके अंदर reliance इंडस्ट्रीज़ ये 85% स्टेक ओन करती है। तो reliance इंडस्ट्रीज़ का खुद का मार्केट वैल्यूएशन ये 18 लाख करोड़ रुपए का है और 12 लाख करोड़ की इनकी ये दूसरी कंपनी है जो मार्केट में लिस्ट होने जा रही है। आगे चलकर जियो टेलीकॉम का IPO आने वाला है एंड जियो फाइनेंशियल सर्विसेज का IPO भी लाइनअप में है, जिसका वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ। तो दोस्तों मुकेश अंबानी ये आगे चलकर अमीरी के मामले में इलॉन मस्क को टक्कर दे सकते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। इसके बारे में आपको क्या लगता है नीचे कमेंट करके बताइए। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक ज़रूर कीजिए और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। अगर आपने मेरे यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और अगर आप मेरा ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हो तो फेसबुक पेज को भी फॉलो करके रखिए।